इंग्लिश ग्रामर पढ़ने वाले सभी विद्यार्थियों को मेरे यूट्यूब चैनल में एक बार पुनः वेलकम है। आज हम लोग यहाँ Future tense के दूसरे नियम के रूप में देखेंगे कि Future tense का जो दूसरा रूल है ट्रांसलेशन बनाने का, जो आपके रूल के दसवें रूल के रूप में आप देखेंगे कि दसवां रूल है आपका, इसके तहत कैसे हम ट्रांसलेट करेंगे, कैसे हम छोटे-छोटे शब्दों को एक क्रमबद्ध ढंग से सजाने का काम करेंगे, कैसे उसे हम नंबरिंग के माध्यम से सजाएंगे, इन तमाम बातों का जब हम जिक्र करेंगे इसमें तो देखेंगे यहाँ कि जैसे Future im perfect tense का ट्रांसलेशन बनाने का नियम, इसमें पिछले जो सीरीज में रूल दिखाया गया था कि इसमें अगर आई रहता है, इसमें आई रहेगा, वी रहेगा, इसके साथ हम क्या करेंगे, आई और वी के साथ हम शैल बी का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, आई और वी के साथ शैल बी का इस्तेमाल करेंगे तथा यहाँ यू रहेगा, दे रहेगा, ही रहेगा, शी रहेगा, इट या कोई भी नाम रहेगा या कोई भी नामों के साथ हम क्या करेंगे, यहाँ नामों के साथ विल बी का इस्तेमाल करेंगे, विल भी लगाएंगे। और सभी के मुख्य क्रिया जो होगा, मेन वर्ब इसका जो होगा, मुख्य क्रिया, मुख्य क्रिया में I N G, I N G का मतलब जो आपको इसके पहले भी मैंने जिक्र किया हुआ था कि आई एन जी का मतलब वी फोर कहते हैं, तो वी फोर लगेगा। और पुनः हम देखेंगे इसको कि कैसे हम समझेंगे कि इसी रूल पे इसको हम ट्रांसलेट करेंगे। तो इसी रूल पे ट्रांसलेट करने के लिए पहचान एक होनी चाहिए कि पहचान के माध्यम से हम समझेंगे कि इसी नियम पे हम इसको ट्रांसलेट करेंगे। तो पहचान में जैसे आप देखेंगे यहाँ कि अगर प-, वाक्य के अंत में रहा था, अगर रहा होगा, होगा, रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे इत्यादि शब्द जो आते हैं वाक्य के अंत में, तो हम निश्चित रूप से इसी नियम पे ट्रांसलेट करेंगे। बात समझ रहे हैं? तो इस तरह से इसके अगर हम शॉर्टकट में समझें तो शॉर्टकट में इसके स्ट्रक्चर के रूप में अगर हम देखते हैं कि शॉर्टकट में कैसे स्ट्रक्चर का इस्तेमाल करेंगे, तो स्ट्रक्चर के रूप में अगर हम देखते हैं यहाँ, तो स्ट्रक्चर में क्या पाएंगे आप, स्ट्रक्चर के माध्यम से अगर समझते हैं तो सबसे पहले हम सब्जेक्ट का यूज करेंगे, उसके बाद शैल ओब्लिक विल का यूज करेंगे, या तो सेल का प्रयोग होगा नहीं तो विल का प्रयोग होगा। उसके बाद हम बी का यूज करेंगे, उसके बाद वर्ब का चौथा रूप यानी वर्ब का फोर कर देंगे, इसके बाद आपका ऑब्जेक्ट हो जाता है, उसके बाद आपका अदर वर्ड्स हो जाता है। ऐसे हम सेंटेंस को नंबरिंग करने का काम करेंगे। बात समझ रहे हैं? तो इसके साथ जैसे वो एग्जाम्पल में हम आपको देते हैं, उदाहरण में एस क्या होता है आपका उदाहरण कि मैं उससे बात कर रहा होगा, मैं उससे बात कर रहा होगा। देख रहे हैं यहाँ कि मैं उससे बात कर रहा होगा, यानी रहा होगा, रही होगी, यहाँ पे आ रहा है। तो ऐसे मैं का आई होता है और आई के साथ जैसे मैंने दिखाया कि आई और वी के साथ हम किसका प्रयोग करेंगे, तो शैल बी का प्रयोग करेंगे। देख रहे हैं, तो यहाँ हम आई और वी के साथ शैल बी का प्रयोग किए। इसके बाद बात करने का क्या होता है, तो बात करने का जैसे टॉक हो गया, तो टॉक का अगर हम भी फोर का प्रयोग करेंगे, वाक्य के जो वर्ब होगा तो वर्ब में भी फोर यानी कि I N G का प्रयोग करेंगे तो टॉकिंग हो गया, और उससे से के लिए टू हो गया और उससे का ही हो गया, तो ही का ऑब्जेक्ट आपका हिम हो जाएगा, अच्छा हर हो जाएगा। मैं उससे बात कर रहा होगा तो I shall be talking to her, I shall be talking to him. तो ऐसे हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बात समझ रहे हैं? अगर इसी को हम यहाँ अफर्मेटिव के अलावा चाहते हैं कि इसको इंट्रोगेटिव में या निगेटिव में इसको चेंजिंग करें, तो निगेटिव में अगर हम लेते हैं तो सिर्फ स्ट्रक्चर के माध्यम से आप समझ सकते हैं कि निगेटिव रूल के माध्यम से कि निगेटिव रूल अगर है तो इसका स्ट्रक्चर क्या होगा आपका, कि यहाँ आप क्या करेंगे कि सबसे पहले सब्जेक्ट का यूज करेंगे, उसके बाद शैल ऑब्लिक विल का यूज करेंगे, उसके बाद आप निगेटिव है तो नॉट का यूज करेंगे, क्योंकि निगेटिव रूल का हम फॉलो कर रहे हैं तो निगेटिव में नॉट का प्रयोग करेंगे, उसके बाद बी को लेके चले जाएंगे। फिर यहाँ भी फोर का यूज करेंगे, उसके बाद ऑब्जेक्ट आपका हो जाएगा और उसके बाद क्या होगा, अदर वर्ड्स का यूज करेंगे। इस तरह आप सेंटेंस को नंबरिंग करेंगे, जिसमें आप यहाँ पाएंगे कि अगर हम सेंटेंस देते हैं आपके लिए कि इस तरह का अगर सेंटेंस आपके लिए अगर दिया जा रहा है कि वे लोग कविता नहीं पढ़ रहे होंगे, वे लोग कविता नहीं पढ़ रहे होंगे, देख रहे हैं बहुत सिंपल सेंटेंस आपको दे रहे हैं। तो वे लोग का जैसे आपका दे हो गया, और दे के साथ मैंने दिखाया यहाँ you, they, he, she या कोई नाम रहेगा उसके साथ हम will be का इस्तेमाल करेंगे। तो इसके साथ विल का हम इस्तेमाल करेंगे क्योंकि स्ट्रक्चर के हिसाब से चलेंगे। शैल और विल में से <clears throat> यहाँ अगर हम विल का यूज करते हैं, उसके बाद यहाँ स्ट्रक्चर में नॉट का यूज किया गया है तो नॉट का यूज करेंगे, उसके बाद यहाँ पे बी का, नट के बाद बी का यूज हुआ है तो बी का यूज करेंगे। फिर यहाँ भी फोर है तो यहाँ भी फोर यानी कि वर्ब क्या है, पढ़ना है, पढ़ना का रीड होता है, और इसका भी फोर करेंगे तो रीडिंग हो गया, रीडिंग। और उसके बाद कविता है तो कविता का ऑब्जेक्ट के रूप में यहाँ कविता का जैसे पोएम हो गया, तो ऐसे हम सेंटेंस का यूज करेंगे। तो इसी तरह से नए नए सेंटेंस को भी आप क्रिएट कर सकते हैं। आपके मन में जो उपज होता है, जिस तरह की भी उपज आपके मन में आ रहा है, वैसे उपज के माध्यम से भी आप ट्रांसलेट कर सकते हैं। अब बहुत ईजी वे में कर सकते हैं इस नियम को फॉलो करके। तो आगे इसमें जैसे मैंने अभी नेगेटिव तक का यूज किया, इसके बाद अगर इंट्रोगेटिव का प्रयोग करते हैं तो इंट्रोगेटिव में कैसे करेंगे, तो इसका अगर हम इंट्रोगेटिव में देखते हैं कि इंट्रोगेटिव में क्या होगा कि स्ट्रक्चर के माध्यम से ही आप समझ सकते हैं कि स्ट्रक्चर के माध्यम से इंट्रोगेटिव में आप क्या करेंगे। स्ट्रक्चर इंट्रोगेटिव का जैसे मैं यहाँ लिख रहा हूँ कि इंट्रोगेटिव जो है, तो इंट्रोगेटिव में जैसे आपका है कि इंट्रोगेटिव है, तो इंट्रोगेटिव में जैसे आप यहाँ स्ट्रक्चर लिखेंगे तो इस स्ट्रक्चर के माध्यम से यहाँ सबसे पहले एक्चुअली वर्ब का प्रयोग आप पहले करेंगे निश्चित रूप से। तो एक्चुअली वर्ब का प्रयोग जब करेंगे पहले तो शैल और विल है एक्चुअली वर्ब, तो शैल ऑब्लिक विल का आप यूज करेंगे पहले, उसके बाद सब्जेक्ट का यूज करेंगे, उसके बाद आप बी को लेकर चले जाएंगे, सब्जेक्ट के बाद बी का यूज करेंगे, ठीक है। इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ बी के बाद देखेंगे कि वर्ब का यूज करेंगे तो वर्ब में आपका फोर होना चाहिए, वर्ब फोर या आईएनजी का प्रयोग। इसके बाद आप ऑब्जेक्ट का यूज करेंगे, उसके बाद आप अदर वर्ड्स का यूज करेंगे, और आपका सेंटेंस जो है इंट्रोगेटिव है तो लास्ट में सेंटेंस के एट लास्ट आप नोट ऑफ इंट्रोगेशन यूज करेंगे ही। यह आपका रूल के हिसाब से ये फॉलो करना है। इस तरह से आप देखेंगे कि shall oblique will plus subject plus be plus V four plus subject plus other words plus note of interrogation marks. इस पर अगर आप सेंटेंस कोई भी क्रिएट करते हैं, जैसे मैं आपको यहाँ एक क्रिएट करके दिखा रहा हूं कि जैसे हम लेते हैं कि क्या आप बंबई जा रहे होंगे, क्या आप बंबई जा रहे होंगे, तो क्या आप बंबई जा रहे होंगे, ऐसे सेंटेंस को मैंने क्रिएट किया। तो इसमें देखेंगे कि आप यहाँ यू हो गया, यू के साथ आपका शैल और विल में से विल का यूज करेंगे, तो यहाँ विल का मैंने यूज किया, उसके बाद आप यानी आपका क्या हो गया, यू हो गया, उसके बाद सब्जेक्ट आपका हो गया, उसके बाद बी का यूज करेंगे तो बी हो गया, इसके बाद we four, तो we four जाना है, जाना वर्ब है तो जाना का गो होता है, इसका we four करेंगे तो गोइंग, और उसके बाद मुंबई है यानी मुंबई है, मुंबई है तो यहाँ पे गोइंग टू बम्बई या मुंबई, जो भी आपका होता है, मुंबई होता है चाहे बम्बई होता है, है ना, या बम्बई आपका होता है, तो आप कोई भी बम्बे या मुंबई कोई भी यूज कर सकते हैं। तो इस तरह आपने देखा कि इंट्रोगेटिव का यूज कैसे किया गया। फिर यदि आप यहाँ पे इंट्रोगेटिव के बाद आप देखते हैं कि इसके जो चौथे और इसके लिए अंतिम जो रूल होता है, यहाँ इंट्रो नेगेटिव का प्रयोग आप देख सकते हैं। इंट्रो नेगेटिव में क्या होता है, इंट्रो नेगेटिव रूल के माध्यम से आप देखेंगे कि इसमें भी हम शैल ऑब्लिक विल का यूज तो करेंगे पहले, उसके बाद आप सब्जेक्ट का यूज तो करेंगे, देख रहे हैं स्ट्रक्चर। उसके बाद यहाँ इंट्रो निगेटिव है, यानी इंट्रोगेटिव और प्लस नेगेटिव, यानी कि सब्जेक्ट के बाद आपका नट तो होगा, इसके बाद बी जो है बी चला जाएगा, इसके बाद भी फोर होगा, तब आपका ऑब्जेक्ट होगा और उसके बाद अदर वर्ड्स होगा और लास्ट में इंट्रोगेटिव है और नेगेटिव भी है, तो नेगेटिव के लिए नट लगा, इंट्रोगेटिव के लिए नोट ऑफ इंट्रोगेशन मार्क्स का प्रयोग होगा, या लास्ट में आपका सेंटेंस के लास्ट में होगा। तो इसके लिए अगर कोई सेंटेंस क्रिएट किया जाता है तो अगर एक सेंटेंस क्रिएट करते हैं तो यहाँ हम देते हैं कि एग्जाम्पल में एस क्या वे लोग तालाब में स्नान नहीं कर रहे होंगे, क्या वे लोग तालाब में स्नान नहीं कर रहे होंगे। ऐसे सेंटेंस अगर मैंने क्रिएट किया तो वे लोग यानी कि वे लोग का क्या होता है, दे होता है, और दे के साथ जैसे मैंने नियम में यूज किया हुआ था कि दे के साथ विल का यूज करेंगे, तो यहाँ इसके पहले जैसे सेल और विल में से हम विल का यूज तो करेंगे, उसके बाद दे का जैसे यहाँ दे हो गया उस सब्जेक्ट, उसके बाद नट का यूज करेंगे, नट हो गया, इसके बाद आप बी का यूज करेंगे तो बी आपका हो गया। जैसे स्ट्रक्चर है सेम आपको वैसा ही फॉलो करते चलना है आगे। इसके बाद यहाँ भी फोर है तो भी फोर का क्या होता है कि स्नान करना, तो स्नान करना का जैसे बात होता है तो इसका भी फोर करेंगे तो बाथिंग हो गया। और उसके बाद नदी में है तो नदी में का मतलब नदी का जैसे रिवर होता है, तो यहाँ लिखेंगे into the river, into the river आप लिख सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने सेंटेंस को और लास्ट में सेंटेंस के लास्ट में क्या करेंगे, नोट ऑफ इंट्रोगेशन मार्क्स का यूज करेंगे। तो इस तरह आपने देखा कि यहाँ जो फ्यूचर के दूसरे जो रूल हैं, अर्थात आपके जो रूल के दसवें रूल हैं, रूल के जो बारह आपके रूल है तो बारह, बारह के जो क्रम में है आपका ये दसवां रूल है। आपने देखा फ्यूचर im perfect tense का ट्रांसलेशन कैसे हुआ, यानी अफर्मेटिव कैसे हुआ, नेगेटिव कैसे हुआ, इंट्रोगेटिव कैसे हुआ एंड इंट्रो नेगेटिव कैसे हुआ, इन तमाम चीज़ों को आपने भली भांति समझा। और आप अगर मेरे इस चैनल से जुड़े रहना चाहते हैं तो आप निश्चित सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हर तरह की जो सुविधाएं हैं इंग्लिश से संबंधित आपको आसानी से सरल शब्दों में, सरल भाषा में मैं आप तक पहुंचाने का प्रयास करूंगा। तो आज का सीरीज हमारा समाप्त होता है। आप सभी को एक बार पुनः धन्यवाद।